नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BCS basic physics में। आज के इस वीडियो में हम कक्षा बारह भौतिक विज्ञान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर द्वारा आयोजित की जाने वाली बोर्ड परीक्षा 2022 को मद्देनजर रखते हुए शेखावाटी मिशन 100 के द्वारा जारी प्रश्न बैंक के अध्याय नौ किरण प्रकाश की जो अध्याय है उसके प्रश्नोत्तर, महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर की व्याख्या समझने वाले हैं, देखने वाले हैं। विद्यार्थियों, इससे पहले हमने शेखावाटी मिशन से जुड़े हुए जो महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर है उसके हमने पांच पार्ट देख लिए थे। आज ये सिक्स्थ पार्ट है। इसमें हम किरण प्रकाश की से जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चनोत्तर हम प्रश्नोत्तर देखने वाले हैं। विद्यार्थियों, सबसे पहले मैं बता देता हूं कि इस चैप्टर में से हमें कुल मिलाकर पांच क्वेश्चन मिलने वाले हैं। सबसे बड़ा अंकों के आधार पर सबसे बड़ा ये चैप्टर है, नौ अंक का ये हमारा चैप्टर होगा। इसमें देखिए हमें जो क्वेश्चन मिलेंगे वो हमें one and half plus one and half plus one and half plus one and half plus तीन अंक के क्वेश्चन मिलने वाले हैं। तो देखिए हमें कुल मिलाकर यहाँ पर पांच क्वेश्चन मिलेंगे और उनमें से चार क्वेश्चन डेढ़ डेढ़ अंक के होंगे, एक क्वेश्चन तीन अंक का होगा। इस तीन अंक वाले क्वेश्चन के साथ में हमें अथवा में भी एक क्वेश्चन मिलने वाला है। तो देखिए इस चैप्टर में से कोई मतलब जो क्वेश्चन आएगा, छोटा क्वेश्चन आएगा, वो इन्हीं जैसे डेढ़ अंक का जो क्वेश्चन है उसमें से ही, जैसे एक अंक का हो गया फिर आधा अंक उसी में ही पूछ लिया गया, दो छोटे छोटे प्रश्नों को एक क्वेश्चन में देकर फिर डेढ़ अंक का किया जाएगा। और वैसे ही जैसे ये तीन अंक का जो क्वेश्चन है इसमें हमें ज्ञान और अवबोध में इस तरीके से मिलाकर कौशल मौलिकता के आधार पर ये तीन अंक का दिया गया है कि इसका मतलब इसमें तीन पार्ट होंगे। और वैसे ब्लूप्रिंट के अकॉर्डिंग तीन पार्ट होने चाहिए। फिर देखो एग्जाम सेटर होता है, पेपर सेटर होता है, उसके ऊपर डिपेंड करता है वो किस टाइप का क्वेश्चन देता है। चलिए हम उम्मीद करते हैं कि हमें इस जो क्वेश्चन है, ये जो क्वेश्चन है वो हमें एक बड़ा क्वेश्चन मिलेगा तीन अंक का। चलिए विद्यार्थियों अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यदि आप हमारे youtube channel पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको आगे की वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लेते हैं पहला क्वेश्चन। हम आपको बता दें कि इस चैप्टर में से ऑब्जेक्टिव टाइप और रिक्त स्थान वाले क्वेश्चंस के आने की संभावना नहीं है, बट ये जो क्वेश्चन है ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन या एबीसीडी वाले जो क्वेश्चन हम कह रहे हैं, यदि इन क्वेश्चन को आप कर लेते हैं तो यहाँ पर हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। वैसे ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन नहीं आएगा इस चैप्टर में से, बट कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए आप इन्हें समझ लीजिए।
समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या है। देखिए किसी समतल दर्पण की वक्रता जीरो होती है, वक्रता जीरो और वक्रता वक्रता त्रिज्या के व्युत्क्रम के बराबर होती है। तो इसकी जो वक्रता त्रिज्या होती है वो अनंत होती है। इसकी वक्रता कितनी होगी? देखो मैं वक्रता वर्ड यूज में ले रहा हूं जो कि शून्य होती है, और वक्रता जो त्रिज्या होती है, वक्रता त्रिज्या, वक्रता त्रिज्या एक बट्टे में वक्रता के बराबर होती है। तो एक बट्टे में जीरो बराबर कितना आ जाएगा? अनंत आ जाएगा। तो इसका जो आंसर है वो हमें अनंत मिलने वाला है। फिर देखिए अगला जो क्वेश्चन है वो हमें क्या मिल रहा है कि जब प्रकाश किरण हवा से पानी में प्रवेश करती है, प्रकाश किरण कहाँ से कहाँ जा रही है? हवा से पानी में प्रवेश कर रही है, तब प्रकाश का कौन सा गुण नहीं बदलता? जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो वहां अपवर्तन की घटना घटित होती है। उस दौरान वेग चेंज हो जाता है, आयाम बदल जाता है, आवर्ती बदल जाती है, लेकिन आवर्ती नहीं बदलती, तरंगदैर्ध्य बदल जाती लेकिन आवर्ती नहीं बदलती। तत्पश्चात इसमें आवर्ती इसका सॉल्यूशन होगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अवतल लेंस के सामने रखी वस्तु का प्रतिबिंब सदैव, देखिए हम ये जानते हैं कि अवतल लेंस से प्रतिबिंब सदैव सीधा बनता है और सीधे जो प्रतिबिंब होते हैं वो आभासी होते हैं, तो सीधा और आभासी बनेगा, ए इसमें इसका सॉल्यूशन होगा। डायप्टर किसका मात्रक है? तो लेंस की शक्ति का जो मात्रक होता है वो डायप्टर होता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अवतल लेंस की शक्ति या क्षमता होती है। देखिए हम बात करें यहाँ पर अवतल लेंस की, तो अवतल लेंस इस प्रकार से होता है और इसकी यदि हम मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली प्रकाश की किरण जिस बिंदु से जाती हुई नजर आएगी वो ये वाली वाला बिंदु होगा, यहाँ से जाती हुई नजर आएगी, तो इसकी फोकस दूरी ऋणात्मक, तत्पश्चात इसकी जो शक्ति है वो भी ऋणात्मक होगी। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए हमें अगले क्वेश्चन के अंदर क्या कहा गया है कि दो समान उत्तल लेंसों को तीन तरह से जोड़ा जाता है, तब संयोजन की फोकस दूरियों का अनुपात होगा। यहां पर दो लेंस है, एक इस तरीके से, दूसरा इनके जो समतल पृष्ठ है एक दूसरे से सटा कर रख दिए। यहां पर एक समतल पृष्ठ ये है, दूसरा वाला समतल पृष्ठ ये है, यहां पर उत्तल पृष्ठों को एक दूसरे से सटा कर रखा गया है। तो देखिए इनकी फोकस दूरी, इस वाले एक लेंस की फोकस दूरी यदि एफ है तो दूसरे की भी एफ होगी, और जब इनको समांतर क्रम में एक दूसरे से सटाकर रख देते हैं तो तुल्य फोकस दूरी तुल्य फोकस दूरी एक बटा एफ डैश बराबर एक बटा एफ प्लस एक बटा एफ। इस स्थिति में भी यही होगी, इस स्थिति में भी यही होगी, इस स्थिति में भी यही होगी। तो तीनों ही स्थितियों में जो फोकस दूरी आएगी वो सेम आएगी। तत्पश्चात इनका जो रेशियो है वो एक अनुपात एक अनुपात एक के रूप में होगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सातवें क्वेश्चन के अंदर देखिए हमें दूर की जो वस्तु है उसका आवर्धित, सीधा और आवर्धित प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए उत्तल लेंस के साथ में किसका प्रयोग करना चाहिए। देखिए इसे आप एक बार समझ लीजिए कि दूर वस्तु है, दूर की वस्तु का सीधा आवर्धित, सीधा भी चाहिए हमें प्रतिबिंब और आवर्धित इसका मतलब बड़ा प्रतिबिंब चाहिए। तो उत्तल लेंस के साथ में किसका प्रयोग करना चाहिए ये हम प्रैक्टिकल करते हैं। तो उस दौरान हम पाते हैं कि उत्तल लेंस के साथ में हमें अवतल लेंस का प्रयोग करना चाहिए, ताकि देखिए अवतल लेंस जो प्रतिबिंब बनता है वो उल्टा बनता है, सॉरी सीधा बनता है, आभासी बनता है, जो कि उत्तल लेंस उसको बड़ा करके दिखा देगा। फिर देखिए यहां से हमारे पास में कि सरल सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता होगी यदि प्रतिबिंब निकटतम स्पष्ट दृष्टि पर बने। जो अंतिम प्रतिबिंब है वो हमारे को कहां प्राप्त हो रहा है, प्रतिबिंब न्यूनतम स्पष्ट दूरी पर बनता है, तब हमें जो आवर्धन क्षमता है उसका फॉर्मूला देखना है। विद्यार्थियों इस क्वेश्चन का जो सॉल्यूशन है वो हमें सी दे रखा है, जबकि जब अंतिम जो प्रतिबिंब है वो निकटतम दूरी पर बनता है तो उसके लिए formula one plus D upon में एफ आता है। आवर्धन क्षमता का one plus D upon F आएगा, तो इसमें डी इसका सॉल्यूशन आएगा। ये जो सी इसमें ऑप्शन दे रखा है वो गलत है, इसे आप सही कर लीजिए, इसमें आप सुधार कर लीजिए। फिर हम नौवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इन्द्रधनुष प्रकाश की किस घटना पर आधारित है? तो देखिए इन्द्रधनुष में वैसे तो अपवर्तन सबसे पहले क्या होता है, अपवर्तन की घटना घटित होती है, उसके पश्चात वर्ण विक्षेपण होता है, वर्ण विक्षेपण की घटना घटित होती है, उसके पश्चात पूर्ण आंतरिक परावर्तन और अंत में फिर से अपवर्तन होता है। तो बहुत सारी घटनाओं का एक सम्मिलित रूप होता है। आपको यहां पर देखना है कि मुख्य जो घटना होती है वो होती है वर्ण विक्षेपण। तो ये वर्ण विक्षेपण की घटना के कारण से इन्द्रधनुष दिखाई पड़ता है।
फिर देखिए, परावर्ती दूरदर्शी में अभिदर्शक है। जो परावर्ती दूरदर्शी होता है इसके अंदर अभिदर्शक के रूप में अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर अवतल दर्पण डी ऑप्शन इसमें सही होने वाला है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए विद्यार्थियों, अगले क्वेश्चन के अंदर हमें क्या कहा गया है, बादलों का श्वेत प्रतीत होना घटना पर आधारित है। तो देखिए, बादलों का श्वेत होना है प्रकीर्णन न होने के कारण से। देखो, प्रकीर्णन हो जाता है तो वहां पर रंगीन प्रकाश निकलता है चारों दिशाओं में, सभी संभव दिशाओं में। यहाँ पर प्रकीर्णन न होने के कारण से होता है। और रेले प्रकीर्णन हमें दे रखा है, इसके साथ में बड़े साइज के कणों द्वारा प्रकीर्णन। हालांकि जो ऑप्शन है उसमें हमारा वाला ऑप्शन नहीं है। तो बड़े साइज के कणों द्वारा जब प्रकीर्णन होता है तो हमें श्वेत प्रकाश ही नजर आएगा। तो एक तरीके से बड़े साइज के कणों द्वारा तो प्रकीर्णन होता ही नहीं है, प्रकीर्णन होगा ही जब प्रकाश की तरंगदैर्ध्य और बड़े कणों के साइज का आकार लगभग एक समान कोटि का हो तभी ही प्रकीर्णन की घटना घटित होगी, अन्यथा होगी ही नहीं। बट हमें इसमें देखिए ऑप्शन में इस तरीके से दे रखे हैं, तो इसका ऑप्शन सी हमें दे रखा है, आप इसका सी इसका आंसर करेंगे। फिर देखिए अगला जो क्वेश्चन है, दूरदर्शी द्वारा सामान्य विजन के लिए ट्यूब लंबाई है। तो देखिए ट्यूब जो लंबाई होती है वो एफ ओ के परिमाण तथा एफ ई के परिमाण के बराबर होती है। हालांकि इस ऑप्शन सी हमें दे रखा है, इसमें इसका परिमाण नहीं दे रखा। एकदम जो सही रूप है वो ये है एफ ओ का परिमाण और एफ ई का परिमाण। फोकस दूरियां ऋणात्मक भी हो सकती है, इसलिए हमें यहाँ पर इनके परिमाणों का योग करना होगा। क्लियर। यदि धरती पर वायुमंडल नहीं होता तो प्रकाश का प्रकीर्णन नहीं होता और आकाश का रंग है वो हमें नीला दिखाई नहीं पड़ता, नीले की बजाय हमें काला रंग दिखाई पड़ता। यदि आप चंद्रमा से आकाश को देखेंगे तो वो काला नजर आता है, और चंद्रमा की बजाय यदि पृथ्वी पर वायुमंडल नहीं होता तो यहाँ से भी आसमान हमें काला नजर आता। विद्यार्थियों, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चौदहवें क्वेश्चन के अंदर हमें ये पूछा गया है कि पतले लेंस का सूत्र है, लेंस सूत्र हमें देखना है यहाँ पर। तो विद्यार्थियों लेंस सूत्र होता है एक बटा एफ बराबर एक बटा वी माइनस एक बटा you, equation number ये लेंस सूत्र है, इसमें सी ऑप्शन सही होगा। ऑप्शन जो ए आप देख रहे हैं ये दर्पण सूत्र है, ये दर्पण सूत्र आपको पूछा जाए तो ये सही करना, हालांकि इसमें हमें लेंस का सूत्र पूछा है तो ये वाला ऑप्शन ही इसमें सही होगा।
पंद्रहवां जो क्वेश्चन है उसमें देखिए हमें क्या कहा गया है, यदि अपना चेहरा गोलीय दर्पण में देखते हैं, हम कौन सा दर्पण यूज में ले रहे हैं, गोलीय दर्पण, तो प्रतिबिंब छोटा व सीधा दिखता है। छोटा भी दिख रहा है, सीधा भी दिखता है, तो दर्पण है। देखिए अवतल दर्पण से जो प्रतिबिंब बनते हैं वो उल्टे बनते हैं और वास्तविक बनते हैं। एक स्थिति के अंदर आभासी और सीधा प्रतिबिंब बनता है, लेकिन जब सीधा प्रतिबिंब बनता है तो बड़ा प्रतिबिंब बनता है। हमें यहाँ पर क्वेश्चन में छोटा कहा गया है, तो उत्तल दर्पण से जो प्रतिबिंब प्राप्त होते हैं वो छोटे और सीधे ही बनते हैं, आभासी बनते हैं। तो देखिए विद्यार्थी, इसमें उत्तल दर्पण आएगा। अब देखिए प्रकाश किरण से क्या अभिप्राय है, तो देखिए प्रकाश किरण का मतलब है कि वो प्रकाश के पथ को रिप्रेजेंट करता है कि भाई प्रकाश एक्चुअल में प्रकाश तरंग के रूप में चलता है, कणीय प्रकृति के रूप में भी चलता है, उसको हम फोटोन कहते हैं। ऐसे प्रकाश संचरित होता है ऊर्जा के रूप में, बट प्रकाश संचरण की दिशा को हम एक सीधी रेखा द्वारा गमन करवाते हैं, दिखाते हैं। तो प्रकाश तरंग के गमन का जो पथ होता है उसी को ही हम प्रकाश किरण कहते हैं। समतल दर्पण में प्रतिबिंब वास्तविक या आभासी होता है। तो देखिए यहाँ मैं अपना चेहरा देखने के लिए समतल दर्पण का ही प्रयोग करते हैं, जिससे सीधा पार्श्व परिवर्तित वस्तु के बराबर आभासी प्रतिबिंब प्राप्त होता है। दर्पण सूत्र लिखिए, तो दर्पण सूत्र एक बटा एफ बराबर एक बटा you plus एक बटा वी होगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। देखिए सूर्यास्त के समय सूर्य का ठीक कुछ समय दिखाई देना कारण है प्रकाश के अपवर्तन के कारण से, कि सूर्य है वो सूर्योदय से ठीक पहले और सूर्यास्त के ठीक बाद दो दो मिनट तक, दो मिनट पहले दिखने लग जाता है और दो मिनट बाद तक भी दिखाई पड़ता है। तो प्रकाश के अपवर्तन के कारण से ऐसा होता है विद्यार्थियों। हीरे का चमकना किस घटना पर आधारित है? तो प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर आधारित होता है। फिर देखिए प्रकाश के किसी रंग की वायु में तरंगदैर्ध्य, वायु में जो प्रकाश की तरंगदैर्ध्य है वो 6000 एंगस्ट्रॉम, जल में जो तरंगदैर्ध्य है वो 4500 एंगस्ट्रॉम। जल में प्रकाश की चाल क्या होगी? जल में हमें प्रकाश की चाल पूछिए तो देखिए एन वन बटा एन टू बराबर होता है न्यू वन बट्टे में, ये है वी वन बट्टे में we to, जिसे आप न्यू लेमड़ा वन बट्टे में न्यू लेमड़ा टू, न्यू से न्यू कट जाएगा, लेमड़ा वन बट्टे में लेमड़ा टू आ जाएगा। यहाँ पर जल में वायु का वेग, जल में प्रकाश का वेग बट्टे में वायु में प्रकाश का वेग बराबर होगा जल में प्रकाश की तरंग दैर्ध्य बट्टे में वायु में प्रकाश की तरंग दैर्ध्य। हमें जल में प्रकाश की चाल पूछी है तो यहाँ से वी जल बराबर ये इधर मल्टीप्लाई में आ जाएगा, देन हमें क्या मिल जाएगा, वी जल बराबर जल में बराबर आ गया है लेमड़ा जल में बट्टे में लेमड़ा वायु में, हवा में, इनटू में यहाँ से आ जाएगा वी वायु या हवा में। तो इन सब की वैल्यू हम यहाँ पर पुट कर देंगे। इसका मान है 4500, इसका मान है 6000, वायु में इसका वेग 3000, तीन गुणा की घात आठ। तो यहाँ से दो जीरो से दो जीरो कट गया, 45 का भाग इसमें तीन बार में, इसमें चार बार में, तो ये आ गया नौ बट्टे में चार गुणा दस की घात आठ। तो ये आ गया हमारे पास में दो पॉइंट दो पांच गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकेंड। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमें बाईसवां जो क्वेश्चन है उसमें कहा गया है कि हीरे का अपवर्तनांक, हमें हीरे का जो अपवर्तनांक है वो 2.42 दे रखा है। क्रांतिक कोण का मान ज्ञात कीजिए। हमें एन की वैल्यू दे रखी है और साइन आई सी बराबर हम क्या जानते हैं, साइन आई सी बराबर जानते हैं एक बट्टा एन। तो यहाँ से एन की जो वैल्यू है वो है 2.42 और जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये हमारे पास में 0.4। वैसे तो विद्यार्थी इस टाइप का क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना नहीं है कि इतनी जटिल वैल्यू दे दे और फिर हमें आईसी का मान पूछें, और यदि पूछ भी लिया जाए तो आप इतना ही करके आ जाएंगे। साइन इनवर्स 0.4132, क्योंकि इसका सॉल्यूशन हमें नहीं पता है। क्लियर? हम इतने बड़े त्रिकालदर्शी नहीं है कि इसका सॉल्यूशन सीधा लिख देंगे। यहाँ पर तो सॉल्यूशन करके लिख दिया, बट हम इतना नहीं जानते, हम तो इतना ही करके आ जाएंगे। तो भी इसका आंसर आपको, मतलब इसमें आपको फुल मार्क्स मिलने वाले हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तेईसवां जो क्वेश्चन है उसमें हमें कहा गया है गोलीय पृष्ठ से अपवर्तन का फॉर्मूला। तो ये फॉर्मूला होता है एन टू अपॉन में V minus N one upon में यू बराबर N two minus N one बट्टे में आर, ये फॉर्मूला होता है। फिर हमें पूछा है लेंस की शक्ति या क्षमता को परिभाषित करते हुए इसके मात्रक और वीमा लिखिए। विद्यार्थियों ये जो क्वेश्चन है वो बोर्ड द्वारा जारी जो मॉडल प्रश्न पत्र है उसमें भी है, तो ये जो क्वेश्चन है इसको आप अच्छे से समझ लेंगे। देखिए क्वेश्चन क्या है।
लेन्स की क्षमता किसे कहते हैं? लेन्स द्वारा आपतित प्रकाश किरणों को मोड़ने की क्षमता को हम लेन्स की क्षमता कहते हैं, या लेन्स की फोकस दूरी के व्युत्क्रम को भी हम लेन्स की क्षमता कहते हैं। इसका जो मात्रक होता है वो डायप्टर होता है, और डायप्टर एक बट्टा मीटर के बराबर होता है। एक बट्टा मीटर ही क्या है? डायप्टर। इसकी जो विमा है वो M zero L minus one T zero होती है। फिर पच्चीसवां जो क्वेश्चन है उसमें हमें कहा गया है कि प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन को परिभाषित करते हुए आवश्यक शर्तें लिखिए। ये भी बोर्ड द्वारा जारी मॉडल प्रश्न पत्र में पूछा गया है कि प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता क्या है, साथ में हमें तीन कंडीशंस भी यहाँ वहां पर भी कंडीशंस पूछी है और उन पर आधारित घटनाएं भी पूछी है। तो देखिए विद्यार्थियों, जो है प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन किसे कहा जाता है कि जब कोई प्रकाश की किरण सघन माध्यम में क्रांति कोण से अधिक के कोण पर आपतित होती है तो वो विरल माध्यम में न जाकर उसी माध्यम में वापस लौट आती है। तो इस घटना को हम प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहते हैं। इस घटना को प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहा जाता है। अब देखिए इसकी जो आवश्यक शर्तें हैं वो ये है कि प्रकाश किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम की ओर जानी चाहिए। ये सघन माध्यम है, ये विरल माध्यम है, तो इधर से इधर की ओर जानी चाहिए क्योंकि इसका सघन माध्यम में ही पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। आपतन कोण का मान क्रांति कोण से अधिक होना चाहिए, तभी पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना घटित होगी, अन्यथा नहीं होगी। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लेंसों के संयोजन की कुल क्षमता P और आवर्धन का सूत्र लिखिए कि यदि हम बहुत सारे लेंसों को एक दूसरे के साथ में सटाकर रख दें तब उनकी कुल जो क्षमता होती उसका फॉर्मूला ये होता है, P बराबर P one plus P two plus dot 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 P N, और उनका जो आवर्धन क्षमता होती है वो इस तरीके से होती है, कुल आवर्धन क्षमता पहले लेंस की आवर्धन क्षमता इंटू दूसरे लेंस की आवर्धन क्षमता इंटू तीसरे लेंस की आवर्धन क्षमता गुणा में आ जाएगी। इस तरीके से उनकी आवर्धन क्षमता को हम पुट करते हैं। इसके साथ में हमें देखिए क्या पूछा गया है, दो पतले लेंस जिनकी क्षमता प्लस पाँच डायप्टर और माइनस तीन डायप्टर है, परस्पर संयोजित संपर्क में रखने पर संयोजन की फोकस दूरी। तो देखिए इनकी कुल जो क्षमता है वो आ जाएगी P1 plus में P2, मतलब पाँच माइनस तीन बराबर दो डायप्टर। और उसके पश्चात हमें ये पूछा फोकस दूरी, तो फोकस दूरी एक बट्टा पी के बराबर एक बट्टा दो मतलब पॉइंट पाँच। तो ये हमें मिल चुका है।
इसका आंसर अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए इसमें से एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी पूछा जाएगा, एक की बजाय दो भी न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो आप इस चैप्टर में जो सूत्र हैं उनको अच्छे से याद रखें और उन इनमें एक चीज़ विशेष रूप से आपको ध्यान में रखनी है, चिन्ह परिपाटी का, क्योंकि चिन्ह परिपाटी आपको समझ में आ जाती है तो न्यूमेरिकल क्वेश्चंस थोड़े इजी हो जाएंगे। चलिए सत्ताईसवां क्वेश्चन देख लेते हैं कि कांच के उत्तल लेंसों के पृष्ठों की वक्रता त्रिज्याएं 20 सेंटीमीटर और 30 सेंटीमीटर है। ये आर वन है प्लस में 20 सेंटीमीटर, उत्तल लेंस इस तरीके से होता है, तो इस पृष्ठ की जो वक्रता त्रिज्या है वो प्लस में और इस पृष्ठ की जो वक्रता त्रिज्या है वो होती है माइनस में। तो are to का जो मान है वो माइनस में 30 सेंटीमीटर होगा। हमें यहाँ पर जो अपवर्तनांक है एन की जो वैल्यू है वो 1.5 दे रखी है। लेंस की फोकस दूरी ज्ञात कीजिए। सीधा फॉर्मूला या यूज में लेंगे, एक बटा एफ बराबर N two one minus one into एक बटा आर वन माइनस एक बटा are to. ये वाला फॉर्मूला आपको सीधा व्युत्पन्न करवाया जा सकता है, इस पर आधारित न्यूमेरिकल क्वेश्चन आ सकता है। दोनों में से एक होगा, या तो आपको ये वाला फॉर्मूला व्युत्पन्न करवा दे जिसे हम लेंस निर्माताओं का सूत्र कहते हैं, लेंस मेकर फॉर्मूला कहते हैं, या इसके ऊपर डिपेंड न्यूमेरिकल क्वेश्चन आ जाएगा। दोनों में से एक होगा। हंड्रेड परसेंट इस साल राजस्थान बोर्ड एग्जाम में इस पर आधारित क्वेश्चन अवश्य पूछा जाएगा, तो इसको आप एकदम क्लियर कर लीजिए। तो देखिए यहां पर क्या आ जाएगा, एक बट्टा एफ बराबर म्यू का एन का जो मान है वो एक पॉइंट पाँच, आर वन का मान है वो बीस, are to का मान है माइनस में तीस। तो यहां से आप देखें एक पॉइंट पाँच में से एक घटाएंगे तो जीरो पॉइंट पाँच आ गया है। यहां से एक बट्टा बीस प्लस में एक बट्टा तीस, तो इनका जो लघुत्तम है वो हमारे पास में आ गया है देखिए साठ, तो ये आ गया हमारे पास में तीन प्लस दो। तो तीन प्लस दो से यदि हम यहाँ से कैलकुलेट करेंगे तो पॉइंट पाँच इंटू में पाँच बट्टे में साठ, तो ये बारह बार में चला जाएगा, पॉइंट हटेगा तो जीरो लग जाएगा, इसके अंदर इसका भाग चौबीस बार में चला जाएगा। तो चौबीस सेंटीमीटर हमें फोकस दूरी, तो एक बट्टा एफ बराबर एक बट्टा चौबीस, एफ बराबर चौबीस सेंटीमीटर हमें प्राप्त हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अट्ठाईसवां जो क्वेश्चन है उसमें हमें कहा गया है लेंस की चिन्ह परिपाटी का नियम क्या है और गोलीय पृष्ठ से अपवर्तन हेतु बिंब और प्रतिबिंब दूरी, अपवर्तनांक, वक्रता त्रिज्या इनके बीच में संबंध को स्थापित कीजिए। तो ये थोड़ा बड़ा क्वेश्चन है। पहले लेंस की चिन्ह परिपाटी हम समझ लेते हैं। इधर चिन्ह परिपाटी काफी महत्वपूर्ण है। चिन्ह परिपाटी यदि आपको समझ में आ जाती है तो न्यूमेरिकल क्वेश्चन करने में बहुत इजी हो जाएगा, आसानी हो जाएगी। चिन्ह परिपाटी देखिए, कि ये हमारे पास में कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम होता है, एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है और ये है हमारे पास में प्रकाश आपतन की दिशा, प्रकाश आपतन की दिशा, आपतन की दिशा, प्रकाश आपतित हो रहा है इस दिशा में। ये जो वाई एक्सिस है वो किसी दर्पण को बता रहा है या किसी लेंस को बता रहा है। एक्स एक्सिस है वो इसकी मुख्य अक्ष को प्रदर्शित करती है। एक्स एक्सिस किसको बता रही है? मुख्य अक्ष को बता रही है। तो प्रकाश आपतन की दिशा में देखो दूरियां एक्स एक्सिस या वाई एक्सिस से मापी जाएगी, तो प्रकाश आपतन की दिशा में दूरियां धनात्मक, ये वाली दूरी इधर आप मापेंगे तो दूरियां धनात्मक। प्रकाश आपतन की विपरीत दिशा में दूरियां मापेंगे तो उन दूरियों को हम लेंगे ऋणात्मक। मुख्य अक्ष से ऊपर की ओर की दूरियां धनात्मक और मुख्य अक्ष से नीचे की ओर की जो दूरियां होती है वो ऋणात्मक होती है। क्लियर? तो यही चिन्ह परिपाटी है विद्यार्थियों। देख लेते हैं यहां पर कि दो ही लाइन में इस चिन्ह परिपाटी को समझाया गया है कि प्रकाश बिंदु को मूल बिंदु और मुख्य अक्ष को अक्ष अक्ष मानते हुए प्रकाश आपतित प्रकाश की दिशा में मापी गई दूरियां धनात्मक ली जाती है और विपरीत दिशा में ऋणात्मक ली जाती है। मुख्य अक्ष के लंबवत ऊपर की ओर दूरियां धनात्मक और नीचे की ओर की दूरियों को ऋणात्मक लिया जाता है। क्लियर? अब देखिए गोलीय पृष्ठ से अपवर्तन का जो फॉर्मूला है वो थोड़ा सा बड़ा है, बोर्ड एग्जाम में पूछे जाने की संभावना तीन नंबर के क्वेश्चन में इसको पूछा जा सकता है। विद्यार्थियों यदि आपको इस टॉपिक का अच्छे से सॉल्यूशन चाहिए तो आप हमारे इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाकर यूट्यूब वीडियो की मैं आपको लिंक दूंगा, वहां पर इस वीडियो का आपको संपूर्ण डिटेल से वर्णन मिल जाएगा। क्लियर? फिर हम आगे बढ़ते हैं। इसमें अगला जो हमारा क्वेश्चन है उनतीसवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं। उनतीसवें क्वेश्चन में देखिए क्या कहा गया है कि n बराबर अंडररूट तीन वाले कांच के प्रिज्म का न्यूनतम विचलन कोण इसके अपवर्तक कोण के बराबर है, प्रिज्म कोण होगा। देखिए एक बार इसमें n बराबर हमें अंडररूट तीन दे रखा है और a और डेल्टा m बराबर दे रखा है, प्रिज्म कोण पूछा है। हम n बराबर क्या जानते हैं, sine A plus del M by two upon sine A by two, ये हम अपवर्तनांक का फॉर्मूला जानते हैं, अच्छे से जानते हैं। फिर देखिए इसमें सब कुछ वैल्यू पुट कर देते हैं। तो देखिए n का मान है अंडररूट तीन बराबर sine A plus del M, तो डेल एम की जगह भी मैं ए ही लिख देता हूं, तो ए प्लस ए बट्टे में दो upon sine A by two. तो ये हमारे पास में आ गया, ए प्लस ए हो गया टू ए, टू से टू कट गया, साइन ए आ गया है बट्टे में sine A by two. Clear? देखिए बायोलॉजी के बच्चे ध्यान दें, ये ऐसे कटते नहीं है कि भाई साइन ए से साइन ए काट दें, दो बचा दें, ऐसा नहीं होता। अंडररूट तीन। अब देखिए साइन ए का एक फॉर्मूला होता है, वो आप फॉर्मूला ध्यान देंगे। साइन टू ए बराबर हमने पढ़ा है two sine A cos A, ये एक फॉर्मूला होता है। तो यहां पर है साइन ए, तो ये आ गया sine two sine A by two cos A by two. तो यहाँ पर वैल्यू पुट कर देता हूं मैं two sine A by two cos A by two बट्टे में साइन ए बाई टू। यहां साइन ए बाई टू से sine A by two cancel हो गया। ये जो दो है वो इधर मैं अंडरूट के नीचे ले आता हूं, तो अंडरूट तीन बट्टा दो बराबर कोस ए बाई टू आ गया हमारे पास में। यहां से कोस ए बाई टू बराबर, देखिए कोस की जो अंडरूट तीन बट्टा दो जो वैल्यू होती है वो कोस तीस डिग्री की वैल्यू होती है। तो यहां से हम इन दोनों को कंपेयर करें तो एक बट्टा दो बराबर आ गया तीस डिग्री और ए बराबर आ गया है साठ डिग्री। ए बराबर कितना आ चुका है, साठ डिग्री। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन के अंदर देखिए विद्यार्थियों, हमें ये जो क्वेश्चन है वो बोर्ड एग्जाम में पहले पूछा जा चुका है, बहुत आसान क्वेश्चन है। सुमेलित कीजिए, छोटी क्लासों में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक दूसरे से मिलान हमें यहाँ पर करना है। वैसे मैं आपको बता दूं कि जो पहला ही ऑप्शन है वो बोर्ड एग्जाम में आ चुका है, बट ये दसवें चैप्टर से लिया गया है। अब की बार दसवां चैप्टर हट गया है कि म्यू बराबर टेन आई पी, ये बूस्टर का नियम होता है। किसका नियम है? बूस्टर का नियम। तो मिलान करेंगे तो इसका बी से मिलान कर देंगे। म्यू बराबर one upon sine I P, ये पूर्ण आंतरिक परावर्तन से हमें एक फॉर्मूला प्राप्त होता है। म्यू बराबर साइन आई अपॉन में साइन are, ये हम स्नेल के नियम से जानते हैं और ये प्रिज्म के लिए अपवर्तनांक का फॉर्मूला होता है। ये सब कुछ तो हम पढ़ चुके हैं, बट जो पहला पार्ट है वो इस बार syllabus में नहीं है विद्यार्थियों। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि प्रकाश के विक्षेपण को परिभाषित कीजिए। देखो विक्षेपण का मतलब है कि प्रकाश, जो श्वेत प्रकाश होता है वो सात रंगों से मिलकर बनता है। कितने रंग होते हैं? सात रंग होते हैं और उनके अपने अवयवी रंगों में विभक्त होने की जो घटना होती है उसको वर्ण विक्षेपण कहते हैं।
फिर देखो क्या कहा गया है कि जब श्वेत प्रकाश प्रिज्म से गुजरता है तो वर्ण विक्षेपण में विक्षेपित रंगों का क्रम भी लिखिए। यहां से जब एक श्वेत प्रकाश की किरण आपतित होती है तो ये अपनी मूल पथ से विचलित हो जाती है, साथ में यहाँ पर ये सात टुकड़ों में टूट जाती है। कितने टुकड़े हो जाते हैं इसके? यहाँ पर सात टुकड़े हमें मिलने वाले हैं। यहाँ से हमें कितने टुकड़े मिलेंगे? सात टुकड़े मिलेंगे। देखिए इन टुकड़ों का जो क्रम है वो देख लीजिए, नीचे से मैं ऊपर की ओर चल रहा हूं, V I B G Y O R, ये ऊपर ही ऊपर वाला जो रंग होगा वो आर और नीचे ही नीचे वाला वॉयलेट। तो बैंगनी, जामुनी, नीला, हरा, पीला, नारंगी और लाल, ये सात कलर होते हैं। सात रंगों में प्रकाश टूट जाता है। अगला जो क्वेश्चन है वो देखिए कि प्रकाश के प्रकीर्णन से आप क्या समझते हैं, कारण स्पष्ट कीजिए। सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य लाल क्यों दिखाई देता है? तो देखिए विद्यार्थियों, प्रकाश के प्रकीर्णन का मतलब होता है कि जब प्रकाश किरणें किसी माध्यम के कणों पर आपतित होती है तो माध्यम के कण उस प्रकाश को पूर्णतः अवशोषित कर लेते हैं और नए प्रकाश का उत्सर्जन करते हैं। तो उस घटना को हम प्रकाश का प्रकीर्णन कहते हैं कि जब प्रकाश किरणें माध्यम के कणों पर आपतित होती है तो माध्यम के कण उन्हें अवशोषित करके नए प्रकाश का उत्सर्जन करती है, जिसे हम प्रकाश का प्रकीर्णन कहते हैं। क्लियर? अब देखिए प्रकाश के प्रकीर्णन के लिए आवश्यक शर्त है कि कणों का आकार प्रकाश की तरंग दैर्ध्य की कोटि का होना चाहिए। इसके साथ में हमें देखिए इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि सूर्यास्त और सूर्योदय के समय सूर्य लाल दिखाई देता है, क्योंकि जो प्रकाश की किरणें होती है वो सूर्योदय और सूर्यास्त के समय वायुमंडल में लंबी दूरी तय करके हमारे तक पहुंचती है। देखिए ये हमारा वायुमंडल है और ये हमारी पृथ्वी है, इसके ऊपर ये पृथ्वी है, हम यहाँ मौजूद है, यहाँ हमारा सूर्य है। तो देखिए सुबह और शाम को प्रकाश है इस वायुमंडल में लंबी दूरी, देखो इस समय सुबह और शाम ये वाली स्थिति से प्रकाश आता है, वायुमंडल में लंबी दूरी तय करता है। जबकि जैसे जैसे सूर्य ऊपर चढ़ता है दूरी कम होती जाती है, प्रकाश का प्रकीर्णन कम होता है। तो देखिए प्रकाश के प्रकीर्णन में जो ज्यादा से ज्यादा तीव्रता होगी, रेले ये कहता है कि प्रकाश की तीव्रता तरंग दैर्ध्य की चतुर्घात के व्युत्क्रमानुपाती होती है, बाकी के रंगों का प्रकीर्णन हो जाता है, हमारे तक नहीं पहुंच पाती है, और लाल रंग की जो प्रकाश किरणें होती है वो हमारे तक पहुंच पाती है। तो देखिए यहाँ पर आप ध्यान देंगे कि सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य से आने वाली प्रकाश किरणें वायुमंडल में लंबी दूरी तय करती है। जब तक हमारे जब तक प्रकाश किरणें हमारे तक पहुंचती है वायुमंडल में ही प्रकाश का प्रकीर्णन हो जाता है। तो इसका रीजन यदि आपको केवल रीजन पूछा जाए तो प्रकाश का प्रकीर्णन होता है। देखो लाल रंग का प्रकीर्णन सबसे कम होता है, इसलिए लाल रंग सबसे ज्यादा मात्रा में होगा और सूर्योदय और सूर्यास्त के समय हमें सूर्य लाल दिखाई पड़ता है। अगला जो क्वेश्चन है उसमें आप देखिए, देखिए क्या है क्वेश्चन कि इन्द्रधनुष का दिखाई देना प्रकाश की कौन सी घटना है। प्राथमिक और द्वितीयक इन्द्रधनुष में बूंद के अंदर कितनी बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। बोर्ड एग्जाम में इन्द्रधनुष पर आधारित भी एक क्वेश्चन पूछा गया है कि पूर्ण इन्द्रधनुष दो प्रकार के होते हैं, प्राथमिक इन्द्रधनुष तथा द्वितीयक इन्द्रधनुष। उन दोनों इन्द्रधनुषों में हमें अंतर पूछा गया है। तो प्राथमिक इन्द्रधनुष और द्वितीयक इन्द्रधनुष में हमें तीन अंतर पूछे गए हैं मॉडल पेपर में। यहां पर देखिए हमें पूछा गया कौन सी घटना पर आधारित होते हैं। तो ये पहले तो इनका पूर्ण अपवर्तन होता है, फिर वर्ण विक्षेपण और पूर्ण आंतरिक परावर्तन घटना के कारण। केवल एक घटना पूछी जाए तो वर्ण विक्षेपण इसका आंसर होगा। फिर देखिए प्राथमिक इन्द्रधनुष में प्रकाश का एक बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है और द्वितीयक इन्द्रधनुष में दो बार प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। क्लियर? ये भी एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि संयुक्त सूक्ष्मदर्शी का किरण आरेख बनाइए, आवर्धन क्षमता को परिभाषित कीजिए और आवश्यक सूत्र की स्थापना कीजिए। तो विद्यार्थियों ये जो क्वेश्चन है इसके बोर्ड एग्जाम में पूछे जाने की प्रबल संभावना है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका अच्छे से सॉल्यूशन देखने के लिए आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर संयुक्त सूक्ष्मदर्शी का संपूर्ण वीडियो देख सकते हैं, समझ सकते हैं। हम यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो सॉल्यूशन है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां पर जाकर इस वीडियो के बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। विद्यार्थियों इसके बाद में जो हमारा अगला जो क्वेश्चन है, पैंतीसवां जो क्वेश्चन है वो देखिए क्या है। खगोलीय दूरदर्शी का नामांकित चित्र बनाइए। खगोलीय दूरदर्शी के नामांकित चित्र के बारे में पूछा गया है कि खगोलीय दूरदर्शी क्या होता है, उसका किरण आरेख चित्र बनाइए। तो देखिए खगोलीय दूरदर्शी के अंदर दो उत्तल लेंस होंगे, जो वस्तु की ओर होता है उसका द्वारक बड़ा, उसे हम अभिदर्शक कहते हैं, और जो आंख के पास वाला होता है उस वो उसका द्वारक छोटा, उसे नेत्रिका कहा जाता है। और बहुत अधिक दूरी पर जो प्रकाश वस्तुएं मौजूद है उनसे आने वाली प्रकाश की किरणें एक दूसरे के समांतर पहले प्रतिबिंब ए डैश बी डैश बनाएगी, और ये जो प्रतिबिंब होता है वो नेत्रिका के लिए आभासी बिंब का काम करता है। और अंतिम जो प्रतिबिंब है वो बड़ा उल्टा बनता है। इस तरीके का एक डायग्राम हमें प्राप्त होता है। अगला जो क्वेश्चन है, छत्तीसवां क्वेश्चन है, वो हमें न्यूमेरिकल के रूप में दिया गया है। खगोलीय दूरदर्शी की रचना सामान्य संयोजन में आवर्धन क्षमता 50 के लिए की जानी है। हमें एक ऐसे खगोलीय दूरदर्शी को लिया जाना है जिसकी आवर्धन क्षमता एम का मान कितना है, 50। यदि नलिका की लंबाई 102 सेंटीमीटर, मतलब F O plus F E इन दोनों का जो परिमाण है वो हमें 102 सेंटीमीटर दे रखा है। अब देखिए जो आवर्धन क्षमता है वो F O upon F E के बराबर होती है और नलिका की लंबाई F O plus F E ये 102 सेंटीमीटर होती है। तो यहां से आप देखेंगे हमें पूछा गया है अभिदर्शक और नेत्रिका की क्षमता क्या होगी, तो इनकी हमें पहले फोकस दूरियां ज्ञात करनी पड़ेगी, इनकी फोकस दूरियां क्या होगी। तो देखिए यहां से इस इक्वेशन से मैं क्या लिख सकता हूं, एफ ओ बराबर लिख सकते हैं 50 एफ ई, और 50 एफ ओ की जगह 50 एफ ई यहां पर हम पुट कर देते हैं तो 50 F E plus F E बराबर 102 और इक्यावन एफ ई बराबर 102 और एफ ई बराबर आ गया 102 बट्टे में इक्यावन बराबर 2 सेंटीमीटर, और यहां से एफ ओ बराबर आ जाएगा 100 सेंटीमीटर। यदि हमें एफ ई और एफ ओ पता है तो पी ओ और पी ई हम निकालेंगे। तो पी ओ बराबर एक बट्टा एफ ओ, एफ ओ का मान हमारे पास में 100 सेंटीमीटर मतलब 1 मीटर एक डायप्टर आ जाएगा। एफ ई का मान 0.02, पॉइंट हटाएंगे, दो जीरो ऊपर लगा देंगे, 50 डायप्टर हमें प्राप्त हो जाएगा। फिर देखिए अगला जो क्वेश्चन है उसमें हमें सरल सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता 11 बता रखी है। एम का मान हमें कितना दे रखा है, इससे प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बनता है, तो इसमें प्रयुक्त लेंस की फोकस दूरी क्या होगी। तो देखिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर जब प्रतिबिंब बनता है तो उसकी आवर्धन क्षमता का फॉर्मूला वन प्लस डी अपॉन में एफ होता है। सबकी वैल्यू हम यहाँ पर पुट कर देते हैं, ग्यारह बराबर one plus one plus D जो कि 25 है, एफ हमें निकालना है तो यहाँ से 25 बट्टे में एफ बराबर आ जाएगा 10 और एफ बराबर आ जाएगा 25 बट्टे में 10 बराबर 2.5 सेंटीमीटर। सब सेंटीमीटर में लिए गए हैं तो आंसर भी हमें सेंटीमीटर में ही प्राप्त होगा।
अगला जो क्वेश्चन है उसे आप देख लीजिए। देखिए अच्छा क्वेश्चन है, ऐसे ऐसे क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में कभी कभार ही पूछे जाते हैं। देखेंगे कि केवल देखकर संयुक्त सूक्ष्मदर्शी और दूरदर्शी में अंतर कैसे प्राप्त होगा। संयुक्त सूक्ष्मदर्शी के अंदर जो अभिदर्शक लेंस होता है उसका द्वारक छोटा, जबकि नेत्रिका का द्वारक बड़ा होता है, जबकि दूरदर्शी में इसका उल्टा होता है, अभिदर्शक का द्वारक बड़ा और नेत्रिका का द्वारक छोटा होता है। यही लिखा गया है। देखिए संयुक्त सूक्ष्मदर्शी में अभिदर्शक का द्वारक नेत्रिका की अपेक्षा छोटा होता है, जबकि दूरदर्शी में अभिदर्शक का द्वारक नेत्रिका की अपेक्षा बड़ा होता है। ये हम देखकर भी पता लगा सकते हैं। विद्यार्थी कुछ अन्य महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर में आप देखेंगे, हमें प्रिज्म द्वारा जो अपवर्तन का फॉर्मूला है वो पूछा जा सकता है। अपवर्तनांक का जो फॉर्मूला है वो हमें तीन अंक के क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। ये वैसे बोर्ड एग्जाम में पहले चार अंक में पूछा जा चुका है, तो इसे आप इसका सॉल्यूशन आप देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर इसका वीडियो आप देख सकते हैं। इसके साथ में देखिए हमें क्या कहा गया है कि एक वर्णी प्रकाश किरण के कांच के प्रिज्म से गुजरने पर अपवर्तन को दर्शाने वाला किरण चित्र ये हमने पहले बना दिया है। प्रिज्म कोण तथा न्यूनतम विचलन कोण के पदों में अपवर्तनांक, तो यही फॉर्मूला होता है। न्यूनतम विचलन कोण ये है, अपवर्तनांक ये है, इनके बीच में तो एक ही क्वेश्चन है, इसको घुमाकर इस तरीके से पूछा जा सकता है। देखिए जो अगला जो क्वेश्चन है निबंधात्मक प्रश्न के अंदर हमें देखिए इसमें से दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आएगा, निबंधात्मक प्रश्न भी इस चैप्टर में से नहीं पूछा जाएगा। तो देखिए ये हमें क्या दे रखा है कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन को परिभाषित कीजिए, आवश्यक शर्तें हम पहले देख चुके हैं, क्रांति कोण और अपवर्तनांक में संबंध स्थापित कीजिए। तो इन दोनों के बीच में जो संबंध है वो ये होता है, संबंध लिखिए तो n बराबर होता है वन अपॉन में साइन आई सी, और शर्तें हम अभी इस वीडियो में पहले देख ही चुके हैं। एक और क्वेश्चन ने हमें निबंधात्मक प्रश्नों में दे रखा है, एक बट्टा एफ बराबर म्यू माइनस वन, एक बट्टा आर वन माइनस एक बट्टा are to. ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है, ये बोर्ड एग्जाम में पूछे जाने की प्रबल संभावना है। विद्यार्थियों इसको आप अच्छे से याद कर लेंगे, समझ लेंगे। इसका सॉल्यूशन भी हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है, वहां पर जाकर आप देख सकते हैं, समझ सकते हैं। अगला जो क्वेश्चन है वो एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, इसे भी आप देख लीजिए कि हमें कोई वस्तु 15 सेंटीमीटर फोकस दूरी के अवतल दर्पण से 10 सेंटीमीटर दूरी पर रखी है, प्रतिबिंब की स्थिति, प्रकृति और आवर्धन ज्ञात कीजिए। तो देखिए अवतल दर्पण है और 15 सेंटीमीटर फोकस दूरी है, तो फोकस दूरी अवतल दर्पण की 15 सेंटीमीटर दे रखी है माइनस में, यू वस्तु दे रखी है जो कि माइनस में 10 सेंटीमीटर पर है।
देन यहाँ पर दर्पण सूत्र हम लगा देंगे एक बट्टा एफ बराबर एक बट्टा you plus एक बट्टा we. Then हमें क्या मिल जाएगा, एक बट्टा एफ, सबकी वैल्यू पुट कर देता हूँ। एफ की वैल्यू कितनी है, माइनस में पंद्रह बराबर यू की वैल्यू माइनस में दस प्लस में एक बट्टा वी, तो एक बट्टा वी बराबर आ गया हमारे पास में एक बट्टा दस माइनस एक बट्टा पंद्रह, तो यहाँ से तीस लघुत्तम आ गया, तीन माइनस दो एक बट्टा तीस, वी का मान हमें मिल चुका है, यहाँ से v बराबर तीस सेंटीमीटर प्राप्त हो गया है। अब देखिए यदि आपके पास में v आ जाता है तो m बराबर होता है माइनस में v बट्टा u, तो माइनस में v का मान हमारे पास में है तीस, u का मान हमारे पास में है माइनस का दस, तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस तीन आ जाएगा। देखो इसका मतलब है तीन गुणा प्रतिबिंब बनेगा, इस तीन का मतलब क्या है, तीन गुणा प्रतिबिंब कितना गुणा बन रहा है, तीन गुणा, प्लस में आ रहा है, इसका मतलब आभासी बनेगा। आभासी प्रतिबिंब कैसा होता है, सीधा होता है, बड़ा बनेगा, तीस सेंटीमीटर के ऊपर बनेगा। तो ये इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन रहा है। अब देखिए अगला जो क्वेश्चन है वो भी हमें एक निबंधात्मक क्वेश्चन ही दिया गया है कि प्रकाश किरणों के अपवर्तन को परिभाषित कीजिए, दो माध्यमों को पृथक करने वाले गोलीय पृष्ठ पर अपवर्तन का किरण आरेख बनाए और अपवर्तन के नियम भी लिखिए। तो ये भी एक बड़ा क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन के अंदर हमें देखिए कुछ चीज़ें पूछी गई है कि अपवर्तन का किरण आरेख ये होता है और इसके जो नियम हैं कि आपतित किरण, अपवर्तित किरण, अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। स्नेल का नियम ये कहता है कि आपतन कोण की ज्या और अपवर्तन कोण की ज्या का अनुपात नियत होता है, जिसे हम अपवर्तनांक कहते हैं। क्लियर। अगला जो क्वेश्चन है विद्यार्थियों वो भी देख लीजिए क्या है कि लेंस की शक्ति को परिभाषित कीजिए, ये बोर्ड एग्जाम के मॉडल पेपर में है। तो संपर्क में रखे दो पतले लेंसों के संयोजन के लिए परिणामी शक्ति का सूत्र व्युत्पन्न कीजिए। तो विद्यार्थी ये भी एक आसान सा टॉपिक है जिसका सॉल्यूशन आप इजी तरीके से कर सकते हैं। इसका सॉल्यूशन हमने आपको यहाँ पर दिखा भी दिया है। तो इस तरीके से आप दो लेंसों को एक दूसरे से सटाकर रखकर लेंस सूत्र लगाकर इसका सॉल्यूशन फाइंड आउट कर सकते हैं। क्लियर। तो विद्यार्थियों ये था आज का हमारा वीडियो जिसमें आपने किरण प्रकाश की से रिलेटेड जो महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर है शेखावाटी मिशन के द्वारा जो जारी किए गए हैं उनको आपने देखा समझा। आज के इस वीडियो में इतना ही। अगला जो हमारा वीडियो होगा वो अगले चैप्टर से रिलेटेड होगा।
जो प्र, इससे जो अगला जो चैप्टर है वो हम जानते हैं कि जो प्रकाश की द्वैत प्रकृति पर आधारित है, उसका वीडियो हम लेकर आएंगे। विकिरण तथा द्रव्य की द्वैत प्रकृति पर आधारित वीडियो होगा, तो वो काफ़ी अच्छा वीडियो होने वाला है, काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो होने वाला है। आप हमारे साथ में यूं ही बने रहिए। आज के इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद दोस्तों।